निदी फाउंडेशन के मुख्य समरक्षक, एबम चंडिगर्ड उनिवर्सिटी के चांसलर, बेरे मित्र, श्री सतनाम, श्री संदू जी, निदी फाउंडेशन के सभी सदस्य गण, और सभी सन्मानित साथी गण. आप में से कुछ लोगों को पहले से जानने का मिलना का आउसर मुझे मिलता रहा है, गुर्द्वारों में जाना, सेवा में समय देना, लंगर पाना, सीख परिवारों के घरों पर रहना, ये मेरे जीवन का एक बहुत बड़ा स्वाभाविक हिस्सा रहा है. यहां प्रधानमंत्री आवास मैं भी समय समय पर सीख संतों के चरण पढ़ते रहते हैं, और ये मेरा बड़ा स्वभावग्य रहा है, उनकी संगत्ता स्वभावग्य मुझे अक्सर मिलता रहता है. बाग्य और मैंनों जब मैं किसी विदेश यात्रा पर जाता हूँ, तो वहां भी जब सीख समाज के साथियों से मिलता हूँ, तो मन घर्व से भर उटाएजी. 2015 की मेरी कनाड़ा यात्रा आप मैंसे कहीं लोगों के आद होगा, और धर्ला जी तो मैं मुख्य मंत्री नहीं था तब से जालता हूँ. ये कनाड़ा के लिए चार दसकों में किसी भारतिय प्रधान मंत्री की पहली स्टेंड एलोन बाइलेटरल विजीट थी, और मैं केबल ओटावा और करेंटों ही नहीं गया था. मुझे आद है तब मैंने कहा था कि मैं वेंकुवर जाओंगा और मैं वहाँ जाना चाहता हूँ. मैं वहाँ गया, गुरुदवरा खाल सा दिवान में मुझे माथा टेकने का सभागी मिला. संगत के सदस्यों के बहुत अच्छी बाते हुए. इसी तरह 2016 में जब मैं इरान गया, तो वहाँ भी तहरान में भाई गंगा सी सभाग गुरुदवरा जाने का मुझे सभागी मिला. मेरे जीवन का एक और अविश्मनेनी एक्षन फ्रांस में नव सपहल इंजियन मेमोरियल के मेरी यात्रा भी है. ये मेमोरियल विश्वयुत के समय भारतिय सहीनिकों के बलिदान के लिए उन्हें स्रधान्जली देता है. और इनमें भी एक बड़ी संख्या हमारे सिख भाईवियों की थी. ये अनुभव इस बात का उदारण है कि कैसे हमारे सिख समाज ने भारत और दुसरे देशों के रिस्तों की एक मजबुत कड़ी बनने का काम किया है. मेरा सभवाग है कि आज मुझे इस कड़ी को और मजबुत करने का अवसर मिला है. और मैं इसके लिए हर संभव प्रयास भी करता रहता हूँ. साथियों हमारे गुरों ने हमें साहस और सेवा की सिख दी है. दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में बिना किसी संसादन के हमारे भारत के लोग गए और अपने स्रम से सभलता के मुकाम हासिल किये है. यही स्पिरिट आज नए भारत की स्पिरिट बन गई है. नया भारत नए आयमों को छो रहा है. पूरी दुनिया पर अपनी चाप छोड़ रहा है. करोना महामारी का एक कालखन इसका सबसे बला उधारा है. महामारी की शुरुवात में पुरानी सोच वाले लोग भारत को लेकर चिंताए जाहिर कर रहे थे. हर कोई कुछों कुछ कहता रहता था. लेकिन अब लोग भारत का उदहान दे करके दुनिया को बताते हैं कि देखिए भारत ने ऐसा किया है. पहले कहा जा रहा था कि भारत की इतनी बड़ी आबादी, भारत को कहां से वैक्षिन मिलेगी, कैसे लोगों का जीवन बचेगा. लेकिन आज भारत वैक्षिन का सबसे बड़ा सुरक्षा कबच तयार करने वाला देश बन करके आज उबरा है. करोड़ों वैक्षिन दोच हमारे देश में लगाई चुकी है. आपको भी सुनकर गर्व होगा कि इसमें भी 99% वैक्षिनेशन हमारी अपनी मेड इन इंडिया वैक्षिनेशन से हुआ है. इसी कालवखन में हम दुनिया के सबसे बड़े स्टार्ट अप इको सिस्टिम में से एक बन करके उभरे हैं. हमारे युनिकॉन्स के संख्या लगातार बढ़ रही है. भारत का ये बढ़ता हुआ कदर, ये बढ़ती हुई सांख, इससे सबसे जादा किसी का सर उंचा होता है, तो वो हमारे डाइस्पुरा का है. क्योंकि जब देश का संमान बढ़ता है, तो लाखो, करोडो, भारतिय मुल्के लोगों का भी उतना ही संमान बढ़ जाता है. उनके प्रति दुनिया का नजरिया बढ़ जाता है. इस सम्मान के साथ नई आउसर भी आते हैं नई भागिदारिया भी आती है और सुरक्षा की भावना भी मजबूत होती है हमारे भारतिय डायस्परा को तो मैं हमेशा भारत का राष्ट्रदूद मानता रहा हूँ सरकार जो बेटी है वो तो राजदूद है लेकिन आप जो है राष्ट्रदूद है आप सभी भारत से भार मा भारती की बुलंद आवाज है बुलंद पहचान है भारत की प्रगति देखकर आपका भी सिना चोड़ा होता है आपका भी सिर्व गर्व से उंचा होता है परदेश में रहते हुए है आप अपने देश की भी चिंता करते हैं इसलिए विदेश में रहते हुए भारत की सबलता को आगे बढ़ाने में भारत की छवी को और मजबुत करने में भी आपकी बहुत बड़ी भूमिका है हम दुनिया में कहीं भी रहें इंडिया फर्स्ट राष्ट प्रथम हमारी पहली आस्ता होनी चाहिए साथियों हमारे सभी दस गुरुओं ने राष्ट को सबसे उपर रखकर भारत को एक सुत्तर में पिरोया था गुरु नानक देवजी रें पूरे राष्ट की चेतना को जगाया था पूरे राष्ट को अंधकार से निकाल कर प्रकाश की रहा दिखाई थि हमारे गुरुओं ने पूरब से पस्टी मुत्तर से दख्षे पूरे भारत की यात्राय की हर कहीं कहीं पर भी जाईए उनकी नुशानिया है उनकी प्रेड़ाय है उनके लिए आस्ता है पंजाब में गुरुद्वारा हरमंदिर साहब जी से लेकर उत्राखन में गुरुद्वारा हेमकुन साहब तक माराश में गुरुद्वारा हुजुरु साहिब से लेकर हिमाचल में गुरुद्वारा पांटा साहब तक बिहार में तक्त सिर्पटना साब से लेकर गुजरात के कच्चे गुरुद्वारा लक्त सी साब तक हमारे गुरुओं ने लोगों को प्रेणा दी अपनी चरण रच से इस भूमी को पवित्र किया इसलिए सिख परंपरा वास्तव में एक भारत स्वेष्ट भारत की जीवन्द परंपरा है भाई और भेनों आजादी की लड़ाई में और आजादी के बाद भी सिख समाज का देश के लिए जो योगदान है उसके लिए पूरा भारत कृतग्यता अनुभव करता है महराजा रंजित सिंग का योगदान हो अंग्रेजों के खिलाब लड़ाई हो या जलियावाला भाग हो इनके बिना न भारत का इतिहास पुरा होता है न हिंदुस्तान पुरा होता है आज भी सीमा पर खड़े सिख सैनिकों के सौरिय से लेकर देश की अर्थ बवस्ता में सिख समाज की भागिदारी और सिख एनराइज के योगदान तक सिख समाज देश के साहस देश का सामर्त और देश के स्रम का परियाय बना हुआ है साथियों आज़ादी के अमरित महोत्सव हमारे स्वतंत्रता संगराम के साथ साथ हमारी संस्कृती और विरासत को सेलिब्रेट करने का भी अवसर है क्योंकि आज़ादी के लिए भारत का संगर्ष केवल एक सिमित कालखन की गटना नहीं है इसके पीछे हजारों साल की चेतना और आदर्ष जुड़ी थी इसके पीछे अध्यात्मिक मुमुल्य और कितने ही तब त्याग जुड़े हुए थे इसलिए आदेश जब एक तरफ आज़ादी का अमरत महत्सव मनाता है तो साथ ही लाल कीले पर गुरुतेग बाहदुर जी का चारसोवा प्रकास परवभी मनाता है गुरुतेग बाहदुर जी के चारसोवे प्रकास परवभी पुरी स्रद्धा के साथ देश विदेश में मनाया था गुरु गोविन सीजी के तिनसोपचास परवभी का सवभागे भी हमें ही मिला था साथियों इसके साथ ही इसी कालखंड में करतारपूर साहब कोरिडूर का निर्मान भी हुआ आज लाखो सरद्धानों को वहाँ शीष नवाने का सवभागे मिल रहा है लंगर को टैक्स लिकरने से लेकर हरमिंदर साहब को एपसी आरे की अनुमती तक गुर्दवारों के आसपास स्वचता बढ़ाने के लेकर उन्हें बहतर इंफ्रास्टर से जोडने तक देश आज हर संभव प्रयास कर रहा है और मैं सत्नाम जी को अभारवेक्त करता हूँ उन्होंने जिस प्रकार से वीडियो को संकलित करके दिखाया पता चल सकता है कि पूरी सद्धागे साथ हर छेत्र में किस प्रकार से काम हुआ है आप लोगों से समय समय पर जो सुझाओं मिलते हैं आज भी काफी सुझाओं मेरे पास आपने दिये है मेरा प्रयास रहता है कि उनकी आधार पर देश सेवा के रास्ते पर आगे बढ़ता रहे साथ क्यों हमारे गुरुओं के जीवन की जो सबसे बड़ी प्रेणा है वो है हमारे कर्तवियों का बोध आज हाजी के अमरित काल में देश भी आज कर्तवियों को प्रात्विक्ता देने की बात कर रहा है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास यही मंत्र हम सबको भारत के उच्वल भविश्य को सुनिस्चित करता है एक कर्तविया केवल हमारे वरतमान के लिए नहीं है यह हमारे और हमारे देश के भविश्य के लिए भी है यह हमारी आने वाली पीडियों के लिए भी है उधान के तौर पर आज पर्यावरन देश और दुनिया के सामने एक बड़ा संकट है इसका समाधान भारत की संस्कृति और संस्कारों में है सीख समाज इसका जीता जाकता उदानन है सीख समाज में हम जितनी चिंता पिंड की करते हैं उतनी ही परियावरन और प्लैनेर की भी करते हैं प्रदुशन के खिला प्रयास हो कुपोशन से लडाई हो या अपने सांस्कृतिक मुल्यों की रक्षा हो आप सभी इसी तरह के हर प्रयास से जुड़े नजर आते हैं इसी स्रंखला में मेरा आप से एक आगरभी और है आप जानते हैं कि अमरित महुसों में देशने के सभी जीलों में याने हर जीले में 75 अमरित सरोवर का संकल्प लिया है आप भी अपने पिंडों में अमरित सरोवरों के निर्मार का अभियान चला सकते हैं साथियों हमारे गुरुओं ने हमें आत्म सम्मान और मानो जीवन के गवरव का जो पाठ बढ़ाया उसका भी प्रभाव हमें हर सिक के जीवन में दिखता है आज आदि के अमरित काल में यही आज यही देश का भी संकल्प है हमें आत्मन निर्भर बनना है गरीब से गरीब व्यक्ति का जीवन बहतर करना है इन सब प्रयासों में आप सभी की सक्रिय भागिदारी होना और आप सब का सक्रिय योगदान होना बहुत अनिवारी और आवश्चक है मुझे पूरा भरोसा है गुरुओं के आसिरवात से हम सफल होंगे जल्द एक नए भारत के लक्स तक पहुँचेंगे इसी संकल्पों ये साथ आप सभी को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ आपका यहाँ आना वो मेरे लिए संगत से भी बहुत ज़्यादा है और इसलिए आपकी एक कुर्पा बनी रहे और मैं हमेशा कहता हूँ ये प्रधान मंत्री निवास्थान ये मोदी का घर नहीं है ये आपका अधिकार छेतर है ये आपका है इसी भाव से इसी अपने पन से हमेशा हमेशा हम मिल करके माभारती के लिए हमारे देश के गरिबों के लिए हमारे देश के हर समाज के उठ्ठान के लिए हम अपना कारे करते रहे गुरुओं के आशिरवाद हम पर बने रहे इसी एक भावना के साथ मैं फिर एक बार आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ वहे गुरु का खाल्चा वहे गुरु के भता वहे गुरु के बहुत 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 बहुत